Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप का वीडियो सीरीज लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो टॉपिक है हमारा वो है ratio and proportion. It is called as the one of the most important topic in your entire mathematics. आपका जो भी मैथमेटिक्स होता है, जब आप हायर स्टैंडर्ड में जाते हो, कोई भी कॉम्पिटिशन वाले एग्जाम की तैयारी करते हो, या फिर आपके खुद के सिलेबस के अंदर भी आप देखोगे तो एट एंड नाइन के अंदर आपको Ratio and proportion के चैप्टर्स जो है वो देखने मिलेंगे। ठीक है, तो बेसिकली हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे, लेकिन इसके पहले मैं आपको कुछ बातें शेयर करना चाहता हूं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बात यह है दोस्तों कि लाइक अगर आप आज के डेट में हो तो आपको पता है कि आप लोग के एग्जाम्स जो है वो लाइक कैंसिल हो गए हैं और आप लोग को पास कर दिया गया है, ठीक है ना, नॉर्मली आपके शेड्यूल के अंदर। तो बेसिकली आज के टाइम पे आपके पास वैकेशन चल रहा है अभी, ठीक है, यानी कि आपके पास लगभग दो महीना टाइम है आपके स्कूल खुलने के लिए। अगर जो पैंडेमिक का सिचुएशन है, जो कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन है, अगर नॉर्मल हो जाता है तो आपका लगभग जून जुलाई में जैसे नॉर्मल स्कूल खुलते थे वैसे आपके स्कूल्स खुल जाएंगे, ऐसी उम्मीदें जताई जा रही है। लेकिन फिर भी आज चल रहा है मई, ठीक है ना, आज मई का महीना चल रहा है, तो आप आपके पास लगभग डेढ़ से दो महीना टाइम है अभी भी। तो ये जो डेढ़ से दो महीना टाइम है आपको बिल्कुल वेस्ट नहीं करना, इसको आपको पढ़ाई की शुरुआत करनी है। बहुत सारे कमेंट मुझे आए कि सर क्या करें, पढ़ाई की शुरुआत करें कि नहीं करें, किस तरह से शुरुआत करना है। <clears throat> तो आपको मैं बता दूं दोस्तों, अगर नॉर्मली तो पढ़ाई की शुरुआत डेफिनेटली आपको करनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये डेढ़ महीने या जो आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है वैकेशन का, इसने इसमें आपने अगर फायदा उठा लिया तो डेफिनेटली आप बहुत सारे स्टूडेंट से आगे निकल जाओगे in terms of education and in terms of knowledge also, और ये आपको बहुत आगे काम आएगा। तो पढ़ाई कैसे करना है, मैथ्स एंड साइंस ये दो सब्जेक्ट के टोटल कंप्लीट चैप्टर्स जितने भी है वो हमने रिकॉर्ड करके ऑलरेडी आपके लिए लेक्चर वीडियो बना दिया है। तो आपको अगर पढ़ाई करना है, बेसिकली शुरुआत करना है तो आप कर सकते हो। तो सातवीं के लिए, आठवीं के लिए, नौवीं, दसवीं यानी सेवन एंड नाइन टेंथ के लिए, <clears throat> also for eleventh standard also we made a hell lot of videos. We had already completed the syllabus for 7th standard, 8th standard, 9th standard and 10th standard of the uh, subject science and maths. So if you want to see that particular video, you can simply just go on our channel and just search by name the chapter. And if you want to like बोलते हैं ना उसको कि अगर आपको सिंपल uh, तरीके से ढूंढना है तो बस आप क्या करो, जो भी चैप्टर आपको चाहिए वो नाम टाइप करो और उसके आगे JR Tutorials टाइप करो और सर्च मारो, आपको सीधा यूट्यूब के अंदर आपको हमारे वीडियोस दिख जाएंगे। और आपको वैसे नहीं जाना है, डायरेक्टली जाना है तो JR Tutorials के अंदर जैसे आप एंटर करोगे यूट्यूब के अंदर प्लेलिस्ट में जाओगे तो प्लेलिस्ट सेक्शन के अंदर आपको हर प्लेलिस्ट मिल जाएगा, सातवीं का मैथ्स का, सातवीं का साइंस का, तो हर चीज एट नाइन टेंथ का भी उसी accordingly, eight science, eight math, nine science, nine maths, tenth का भी सेम उसी प्रकार। तो जो भी चैप्टर्स आपको पसंद है उसके अंदर एंटर करो एंड जो भी लेक्चर्स आप देखना चाहते हो देख सकते हो, अच्छे से पढ़ाई करना। बस यही मुझे एक पर्सनल मैसेज पहुंचाना था और ये आप लोग से भी रिक्वेस्ट है कि ये जो मैं बोल रहा हूं बातें, ये आप लोग हर एक तक पहुंचा देना, ये वीडियो भी शेयर करके, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे इस टॉपिक की जिसका नाम है Ratio and proportion. तो जैसा मैंने बोला कि ये जो टॉपिक है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इन योर एंटायर मैथमेटिक्स। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या बनाता है इस चीज को, इंपॉर्टेंट क्या बनाता है, इसका नाम, क्या नाम है, Ratio and proportion. तो हर चीज के पीछे एक रेशियो होता है। <clears throat> आपने नॉर्मली आ, देखा होगा कि let suppose I am taking one example, let suppose आपके सामने है ए रेशियो बी, ठीक है, और लिखा हुआ है यहाँ पे three ratio five, A ratio B के सामने थ्री रेशियो फाइव लिखा है और आपको क्वेश्चन पूछा है ए का वैल्यू बताओ, बी का वैल्यू बताओ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बहुत सिंपल है। तो ए के सामने क्या है रेशियो थ्री है, बी के सामने रेशियो क्या है फाइव, तो ए का वैल्यू थ्री हो गया, बी का वैल्यू फाइव हो गया। तो इसी को बोलते हैं Ratio and proportion, ठीक है, यानी कि कौन सा रेशियो किस टाइप का है वो हम लोग को बताना है। तो ए का वैल्यू थ्री बताता है, बी का वैल्यू फाइव बताता है, ये सब बताता है, लेकिन इस इतना सिंपल आपको पूछेगा नहीं। तो बेसिकली इसमें बहुत सारे तरीके से एग्जाम्पल पूछते हैं। तो I have लगभग two to three types of examples जो कि मैं आज आपको कराऊंगा, कुछ एग्जाम्पल्स होमवर्क भी दे दूंगा। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना ताकि जितने भी Ratio and proportion के टाइप्स के एग्जाम्पल जो पूछते हैं वो आपको यहाँ पे पता चल जाए, ठीक है। तो let's suppose जैसा अभी आपको ये चीज तो मैंने बता दिया, एक और तरीका से पूछता है कभी कभी कि आपको अगर पूछा है A ratio B ratio C is equal to three ratio five ratio seven, तो आपको पूछा है ए का वैल्यू बताओ, बी का वैल्यू बताओ, सी का वैल्यू बताओ। तो सेम उसी प्रकार ए के लिए पहला नंबर थ्री है, बी के लिए सेकंड फाइव है, सी के लिए सेवन है, तो आपका ए का वैल्यू थ्री हो गया, बी का वैल्यू फाइव हो गया, सी का वैल्यू सेवन हो गया। तो ये था सबसे बेसिक वाला, जो एकदम चांस ये है कि सबसे इजी पेपर जब बनेगा तो ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा जो कि आप आग बंद करके भी इसका आंसर लिख सकते हो, लेकिन इतना सिंपल पूछेगा नहीं। तो हम हम चलते हैं अगले टाइप के एग्जाम्पल जो कि ज्यादातर पूछने के चांसेस होते हैं, वो मैं आपको कराऊंगा दो से तीन एग्जाम्पल। तो <clears throat> शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, अभी जो मैं कराने वाला हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखना, बिल्कुल अंडर एस्टिमेट बिल्कुल मत करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, let's suppose आपको एक क्वेश्चन पूछा है कि ए रेशियो बी का जो वैल्यू है वो दिया हुआ है, आ, समझ लो वो आपको दिया हुआ है, चलो थ्री थ्री रेशियो फाइव नहीं फोर रेशियो फाइव ले लेता हूं, चलो मेरी मर्जी, ठीक है ना, फोर रेशियो फाइव दिया हुआ है, ठीक है। क्या बोला मैंने, ए रेशियो बी का वैल्यू फोर रेशियो फाइव दिया हुआ है, साथ में आपको बोला है कि बी रेशियो सी का जो वैल्यू है वो दिया हुआ है फाइव रेशियो सेवन। तो हमें पूछा है कि जो आप ना A ratio B ratio C का वैल्यू निकाल के दिखाओ। अब थोड़ा लग रहा है ना हार्ड, अब देखो ध्यान से क्वेश्चन थोड़ा देखो, मैं साइड हट गया, मैं साइड हट गया, आप थोड़ा सा क्वेश्चन एक सेकंड के लिए ध्यान से देखो कि ए का जो वैल्यू है, ए रेशियो बी का जो वैल्यू है वो फोर रेशियो फाइव पूछा है, बी रेशियो सी का वैल्यू पूछा है फाइव रेशियो सेवन, तो आपको A ratio B ratio C तीनों का रेशियो एक साथ जब कंबाइन हो जाएगा तो किस प्रकार आप इसको निकालोगे, <clears throat> सवाल ये आता है, कुछ नया नहीं है इसमें। करना यह है आपको बहुत सिंपल तरीके से सॉल्व करना है, समझ लो क्या करना है। सबसे पहले ए रेशियो बी जो दिया है वो लिख दो, ए रेशियो बी कितना दिया हुआ है, फोर रेशियो फाइव दिया हुआ है, लिख दिया। दूसरा चीज आपको दिया हुआ है बी रेशियो सी, तो बी रेशियो सी के लिए यहां पे तो बी के नीचे बी लिख दो, बी रेशियो सी लिख दिया is equal to क्या लिखा है फाइव रेशियो सेवन, ठीक है ना, ये लिख दिया फाइव रेशियो सेवन, सॉरी ये लिख दिया। अब जो वैल्यूज है उसके ऊपर ध्यान दो, वैल्यूज क्या क्या है आपके पास, एक वैल्यू है फोर रेशियो फाइव, दूसरा रेशियो है आपके पास फाइव रेशियो सेवन। तो देखो ये फाइव और ये फाइव दोनों में सेम आ रहे हैं, तो ये फाइव के नीचे फाइव लिख दो और ये लिख दो फाइव रेशियो सेवन। तो यहां पे दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों फाइव क्या हो जाएंगे, कॉमन हो जाएंगे। तो आपका जो आंसर बनेगा वो फाइनली क्या बनेगा, ये फोर सेम टू सेम, ये रेशियो ये फाइव सेम है ना, इधर भी फाइव इधर भी फाइव, तो एक, एक ही बार फाइव लिखो, फाइव, और ये रेशियो लास्ट में क्या है सेवन, तो आपका answer A ratio B ratio C का आ गया four ratio five ratio seven. <laughs> देखो कितना ईजी है, है कि नहीं ईजी? लेकिन आपने क्या किया, बस कंफ्यूजन क्या हो गया कि यहाँ पे फाइव और यहाँ पे फाइव कॉमन दिया हुआ है, यानी कि जो बी का वैल्यू है, जैसे मैंने बोला सेकंड पोजीशन पे बी है, सेकंड पोजीशन पे फाइव, तो बी का वैल्यू फाइव है, यहाँ पे भी बी का वैल्यू फाइव है, तो बी का वैल्यू क्या होगा, फाइव ही होगा ना। करेक्ट है, समझ में आ रहा है? मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बोला कि ए पहला है तो ए का वैल्यू फोर है, लिख दिया, बी का वैल्यू क्या है फाइव है, लिख दिया, सी का वैल्यू क्या है सेवन है, तो लिख दिया। लेकिन वैसा करने से अच्छा हम इस तरह करते हैं कि जो भी नंबर है उसको साथ साथ लिख दो, जो कॉमन होता है उसको एक साथ एक के नीचे एक लिख दो ताकि वो एक बन जाए। तो फोर रेशियो ये फाइव रेशियो सेवन, तो four ratio five ratio seven and this is your final answer. Clear है? उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया। इसी प्रकार का एक और एग्जाम्पल कराता हूँ, सेम सेम टू सेम ऐसे ही एग्जाम्पल एक, <clears throat> ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। ध्यान से आप देखो, हर चीज आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार का एक और एग्जाम्पल, लेट्स सपोज मैं ले रहा हूं आपके सामने, बहुत ईजी है, ध्यान से देखना। लेट्स सपोज आपको बोला है A ratio B is equal to three ratio five, ठीक है, बी रेशियो सी बोला है फाइव इज टू नाइन, तो आपको पूछा है A ratio B ratio C का वैल्यू आपको निकालना है। सेम कैसे करोगे? सेम कुछ भी नहीं करना है, आपको पहले जो वैल्यू है वो लिख देना है। क्या लिखना है? ए रेशियो बी का जो वैल्यू है वो थ्री रेशियो फाइव है, ठीक है, फिर बी रेशियो सी जो है वो कितना है, फाइव रेशियो नाइन है, करेक्ट है। अब जो वैल्यू है उसको साथ साथ लिख दो, तो थ्री रेशियो फाइव, ठीक है, और इसका फाइव रेशियो नाइन है तो फाइव के नीचे फाइव लिख दो, रेशियो नाइन लिख दो, ये कॉमन हो गया, मतलब एक ही बार लिखूंगा तो आपका आंसर कितना आएगा, थ्री रेशियो, ये फाइव को एक ही बार लिखूंगा, three ratio five ratio nine, तो A ratio B ratio C का जो वैल्यू है वो है three ratio five ratio nine. कितना सिंपल है, आप देख सकते हो। तो जब भी ऐसा होता है कि दोनों में कोई ना कोई सेम हो, जैसे ये पे फाइव है यहाँ पे फाइव सेम हो, तो इस प्रकार आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर निकाल देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कितना ईजिली हमने इस चीज़ का आंसर जो है वो निकाल दिया है, ठीक है। तो फटाफट से इसको नोट डाउन कर लो आप, ताकि आपको अच्छे से याद रहेगा फ्यूचर में जब भी आप देखोगे, ठीक है दोस्तों। हो गया ये चीज़। <clears throat> चलो इसको अभी रफ कर लेते हैं, फिर मैं कराता हूं अभी सेकंड टाइप का एग्जाम्पल। ऐसे ही है, सेम ऐसे ही टाइप का है, लेकिन कुछ फर्क रहेगा। तो फर्क क्या रहेगा ये मैं आपको बताऊंगा, तो ध्यान से देखना ये चीज। अभी मैं सेकंड टाइप का एग्जांपल कराने वाला हूं जो Ratio and proportion में पूछता है अक्सर, ठीक है ना। कौन सा टाइप है, let suppose I am taking one example here कि आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है, लेट सपोज कि आपको बोला है, कौन सा एग्जाम्पल था, थर्ड था आई गेस, ठीक है ना, तीसरा नंबर का एग्जाम्पल था हमारे लिए, थर्ड एग्जाम्पल, ऐसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, नोट डाउन करते जाओ आप डायरेक्टली। तो क्वेश्चन जो है वो है ए रेशियो बी जो है वो आपको पूछा है फोर रेशियो फाइव, ठीक है, ए रेशियो बी जो है वो फोर रेशियो फाइव बोला है, बी रेशियो सी जो है वो आपको पूछा है कितना, वो आपको बोला है टेन रेशियो नाइन, वो आपको पूछा है टेन रेशियो नाइन और आपको अभी पूछा है फिर से same A ratio B ratio C जो है निकाल के दिखाओ। तो सेम क्या करेंगे, नंबर ले लेंगे सबसे पहले, वही जो करते हैं हम लोग। तो क्या है नंबर सबसे पहला कि फोर रेशियो फाइव ले लिया मैंने, ठीक है ना, पहला ये है। और दूसरा नंबर क्या है, फोर रेशियो फाइव के बाद वो है एक के नीचे एक लिख दो टेन रेशियो नाइन। अब आप एक चीज जब नोटिस करोगे तो यहाँ पे कोई भी नंबर सेम नहीं है जो कि होना चाहिए था। इधर पे फाइव है तो यहाँ पे भी फाइव होना चाहिए था, बट कि सेम नहीं आ रहा है। तो आप क्या करोगे, जब आपका क्वेश्चन ऐसा दिया रहेगा जिसमें दोनों में से कोई भी एक सेम ना हो, तो वो केस में क्या करना है, आपको सेम बनाना है। तो सेम कैसे बनाओगे, यहाँ पे फोर रेशियो फाइव है, यहाँ पे टेन रेशियो नाइन है, तो ये जो बीच का नंबर है, जो कॉमन नंबर होते हैं जो बीच वाले, ठीक है ना, उसको सेम कैसे बना सकता हूं, इसके पास टेन है और ये फाइव है, तो ये फाइव को मैं टेन बना सकता हूँ क्या? बिल्कुल बना सकता हूँ। अगर ये पूरे को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं ऊपर वाले को, तो ये नया क्या बन जाएगा, नया इक्वेशन कैसे तैयार होगा, ये फोर मल्टीप्लाई बाई टू एट हो जाएगा, रेशियो बीच में है लिख दिया, फाइव मल्टीप्लाई बाई टू कितना हो गया, टेन हो गया, एट रेशियो टेन बन गया। यानी कि फोर रेशियो फाइव को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो नया रेशियो क्या बन गया, फोर रेशियो फाइव बन गया, एट रेशियो टेन, एक ही बात है, ठीक है। और ये नीचे वाला जो दूसरा रेशियो था वो तो हमारे पास है ही ना, टेन रेशियो नाइन लिख दिया उसके नीचे। अब ये टेन टेन कॉमन हो गया, तो अब मैं हमारा A ratio B ratio C का वैल्यू लिख सकता हूं। कैसे, ये एट पहला रेशियो, दूसरा टेन कॉमन यानी टेन, तीसरा नाइन, तो eight ratio ten ratio nine, this is our final answer of A ratio B ratio C of this type of example. ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा दूसरा टाइप का एग्जांपल जो कि आपको Ratio and proportion में पूछ सकता है। इसको भी ध्यान से देख लो, साइड में हट जाता हूं मैं, ठीक है, फटाफट से ध्यान से देख लो। एंड फिर चलेंगे हमारे तीसरे और आखिरी टाइप का एग्जाम्पल जो कि Ratio and proportion में पूछ सकता है आपको, तो वो भी मैं आपको करा देता हूँ, फटाफट से ध्यान से देख लेना। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, इसको मैं मिटा देता हूं। अब तीसरा टाइप का एग्जांपल जो कि मुझे लगता है सबसे सिंपलेस्ट टाइप का एग्जांपल है जो कि आपको पूछता है, तो इसको भी करा देता हूं, आखिरी टाइप का एग्जांपल, फिर आपको सीधा होमवर्क दे दूंगा एंड फिर आज का जो लेक्चर है इसकी भी समाप्ति हम लोग कर देंगे। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों कि आपको जो भी एग्जाम्पल आज मैंने कराए हैं ये आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा एंड उतना ईजी भी है, ठीक है ना। लेकिन ईजी है इसका मतलब ये नहीं कि आप अंडर एस्टिमेट करोगे इसको, बिल्कुल अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, ठीक है ना। फोर्थ टाइप का एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन पूछता है, इफ क्वेश्चन ऐसा पूछता है आपको, if two A is equal to three B, आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा है कि if two A is equal to three B, तो आपको जो है ए रेशियो बी का वैल्यू निकाल के दिखाना है। यार बहुत डिफिकल्ट सवाल पूछ दिया ये तो, कैसे निकालोगे? Two A is equal to three B है तो ए और बी का रेशियो कैसे निकालेंगे? बाप रे कैसे निकालेंगे? बिल्कुल चिंता नहीं करना है आपको, बिल्कुल चिंता नहीं करना है। सबसे पहले यहां पे आप ये जो चीज दिया हुआ है इसका यूज क्या है वो सोचो। क्या दिया हुआ है, two A is equal to three B. तो सबसे पहली बात आप देखोगे ये two A is equal to जो थ्री बी लिखा हुआ है, ये two A is equal to three B जो लिखा हुआ है, इसमें आप एक चीज नोटिस करो, ये थ्री और बी के बीच में क्या है, मल्टीप्लाई है, टू और ए के बीच में क्या है, मल्टीप्लाई है, समझ में आ रहा है? तो ये जो बी थ्री के साथ मल्टीप्लाई है उसको अगर मैं इक्वल के ये साइड लाऊंगा तो ए के साथ क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, यानी कि ये बन जाएगा A divide by B is equal to, ये थ्री ऊपर था ये टू नीचे लेके आ जाऊंगा तो A by B is equal to three by two बन गया।
ये क्या बन गया, A by B is equal to three by two. A by B मतलब क्या होता है, ए रेशियो बी होता है ना, हम लोग लिख सकते हैं ना रेशियो को, कोई भी रेशियो को हम लोग अपॉन में भी लिख सकते हैं। मैंने आपको स्टार्ट में ही बताया था और आपको आपने ये चीज़ पहले भी पढ़ा होगा कि कोई भी चीज़ रेशियो में जब होती है, जैसे कि थ्री रेशियो फोर अगर है तो इसका मतलब क्या है, वो थ्री अपॉन फोर है, ठीक है ना। थ्री रेशियो फोर का मतलब थ्री अपॉन फोर है, करेक्ट है। तो जो चीज़ रेशियो में होता है वो डिवाइड कर सकते हैं हम लोग एक दूसरे को। तो ए बाई बी का मतलब होता है ए रेशियो बी बीच में इक्वल है और थ्री बाई टू का मतलब हो जाएगा थ्री रेशियो टू। तो ए रेशियो बी जो हमें निकालना था, यही तो निकालना था ए रेशियो बी, तो हमने निकाल लिया A ratio B is equal to three ratio two. कितना सिंपल एग्जाम्पल है, आप यहाँ पे देख सकते हो, क्लियर है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा जितने भी टाइप के एग्जाम्पल्स थे आज हमने आपको करा दिया। उम्मीद करता हूं जितने भी एग्जाम्पल्स हमने आपको कराए हैं, हर एक टाइप जो आपको बताया है ये आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अभी सीधा आखिरी, आखिरी क्या होमवर्क की तरफ, यानी कि हमारा आज का लेक्चर इसी के साथ समाप्त होता है। बस जाते जाते मैं आपको कुछ होमवर्क देना चाहूंगा जो कि मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है, और जब आप लोग उसके आंसर्स को कमेंट करते हैं तो हमें मजा आता है पढ़ने में। बहुत सारे लोग जो है सही आंसर देते हैं, लेकिन कुछ लोग गलत आंसर भी दे देते हैं, तो थोड़ा सा आ, लगता है, लेकिन फिर भी आप उसको करेक्ट कर सकते हो। डेफिनेटली आपके पास बहुत टैलेंट है और आप लोग थोड़ा सा भी अगर टाइम लगा के पहले समझ लोगे, अच्छे से वीडियो देख के डेफिनेटली थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो आप सही जवाब दे पाओगे, ठीक है। तो चलो होमवर्क की बारी है, होमवर्क लिख लेता हूँ यहाँ पे मैं, एंड आप लोग को इस चीज का सवाल का जवाब मुझे जरूर से कमेंट करके बताना है, ठीक है। क्वेश्चन इस प्रकार है कि आपको बोला है कि ए रेशियो बी का जो वैल्यू है वो दिया हुआ है थ्री रेशियो एट, ठीक है। उसके बाद बी रेशियो सी का जो वैल्यू है वो उन्होंने देके रखा है सिक्सटीन रेशियो ट्वेंटी फोर, तो आपको निकालना है find A ratio B ratio C का वैल्यू जो है वो निकालना है। सिंपल है, ये निकाल लोगे। ये पहला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क। दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार है आपके लिए होमवर्क कि आपको अब दिया हुआ है यहाँ पे if five A is equal to seven B, if five A is equal to seven B, तो आपको निकालना है देन आपको ए रेशियो बी का जो वैल्यू है वो निकालना है। इसी प्रकार सॉल्व करना है जैसे मैंने आपको सॉल्व करा है, सेम उसी प्रकार का एग्जाम्पल है और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसको सॉल्व करके जरूर से बता देंगे। तो दोस्तों इसी के साथ फिर हमारा आज का जो सेशन है, आज का जो लेक्चर है, ये होता है समाप्त। आपको ये वीडियो एंड ये जो ट्रिक मैंने जो बताई है, ये जो स्कॉलरशिप की वीडियो मैंने बताई है Ratio and proportion, जो कि एग्जाम में आपके पूछते हैं मैथमेटिक्स के अंदर, तो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना है। और ऐसे टाइप के और वीडियोस आपको चाहिए कि नहीं वो भी हमें कमेंट करना जरूर, कमेंट करके जरूर से बताना एंड अपनी राय और सजेशन जरूर से दे देना, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लग रहा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से करना दोस्तों, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है शेयर करना, क्योंकि आप शेयर नहीं करोगे तो लोगों तक पहुंचेगा ही नहीं, जो हमारी मेहनत है वो फेल हो जाएगी। तो आप लोग का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रिक्वेस्ट भी है कि फटाफट से हर एक लोग तक ये वीडियो शेयर कर देना। एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.